नमस्कार, स्वागत है सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज का ये वीडियो सभी anganbadi बहनों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा कि जो पोषण ट्रैकर ऐप है, उस पोषण ट्रैकर ऐप में एक बहुत बड़ी अपडेट आने वाली है। जी हाँ, आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप को जब आप लोग ओपन करते होंगे तो देखते होंगे कि जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो काफ़ी दिनों से बहुत ही स्लो काम कर रहा है। इसका एक ही रीज़न है कि जो पोषण ट्रैकर ऐप है उस पर बहुत बड़ा कार्य हो रहा है। जैसे कि आने वाले 8 जनवरी 2022 से 14 जनवरी 2022 तक एक बहुत बड़ा अभियान पोषण ट्रैकर ऐप के माध्यम से किया जाना है। तो सभी anganbadi बहनों, आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आप लोगों का जो पोषण ट्रैकर ऐप है और इस पोषण ट्रैकर ऐप में आपको क्या-क्या कार्य करने हैं 8 जनवरी से लेकर 14 जनवरी तक, इसी के संबंध में एक बहुत बड़ी जानकारी आपसे शेयर करने वाला हूं। जैसे कि icds विभाग की तरफ से लेटर जारी हो चुका है कि जो पोषण ट्रैकर ऐप है उस पर 8 जनवरी 2022 से 14 जनवरी 2022 तक एक अभियान चलाया जाएगा, जिस अभियान का नाम है स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा। इस स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम के तहत जो anganbadi सेविकाएं हैं वो बच्चों का जो हाइट और वेट है उस हाइट और वेट को पोषण ट्रैकर ऐप के माध्यम से फिर से आप सभी को हाइट और वेट भरना होगा। तो इसी के संबंध में ये लेटर जारी हुआ है। तो इस लेटर में जानेंगे कि कैसे आपको क्या करना है। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हमारा ये वीडियो आप सभी को पसंद आए तो इस वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ जो भी नए नए व्यूअर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, उन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो पोषण ट्रैकर ऐप की जो नई अपडेट आने वाली है उस नई अपडेट के साथ आपको किस प्रकार से जानकारियाँ भरनी है उसके बारे में आप लोगों को सबसे पहले जानकारी मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये जो लेटर है विभाग के तरफ से भेजा गया है। यहाँ पे आप लोग डेट देख पा रहे होंगे 22/12/2021, यानी कल ही इस लेटर को जारी किया गया है। एकदम लेटेस्ट खबर है। यहाँ पे देख सकते हैं संचिका संख्या 6274, प्रेषक है निदेशक icds निदेशालय बिहार पटना की तरफ से लेटर जारी किया गया है। सेवा में सभी प्रोग्राम पदाधिकारी बिहार पटना। यहाँ पे इस लेटर का विषय देखेंगे, जो विषय में क्लियर लिखा गया है कि 8 जनवरी से 14 जनवरी 2022 तक आयोजित स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम में विभिन्न एजेंसी या संस्था का सहयोग लेने हेतु मार्गदर्शिका के संबंध में।
जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि जो ये लेटर का विषय है स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा, इस कार्यक्रम में जो एजेंसियां हैं उन एजेंसियों के थ्रू जो जीरो से सिक्स वर्ष के बच्चे हैं उन जीरो से सिक्स वर्ष के बच्चों का हाइट और वेट मापा जाएगा। और साथ ही साथ आपको मैं बता दूं कि ये जो कार्यक्रम होने वाला है वो राष्ट्रीय स्तर पर ये कार्यक्रम होने वाला है, यानी पूरे भारत के जो anganbadi सेविका सहायिकाएँ हैं उन सभी को ये कार्य सौंपे जाएंगे। साथ ही साथ पूरे भारत के जितने भी जीरो से सिक्स वर्ष के बच्चे हैं उन सभी का वृद्धि निगरानी करके उनका जो हाइट वेट है वो पोषण ट्रैकर ऐप के माध्यम से डाले जाएंगे और उनका जो हाइट और वेट के कैसा है इसकी जो जांच होगी, उसके बाद उन सभी बच्चों को सर्टिफिकेट प्राप्त होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं इस लेटर में क्या कुछ और भी नई जानकारी दी गई है। महाशय, उपयुक्त विषय एवं प्रासंगिक पत्र के संबंध में कहना है कि में बच्चों के पोषण संबंधी कठिनाइयों को दूर करने हेतु सामुदायिक भागीदारी सुनिश्चित कराते हुए देशव्यापी स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा का आयोजन दिनांक 8 जनवरी से 14 जनवरी 2022 तक किया जाना है। प्रत्येक anganbadi केंद्रों के पोषक क्षेत्र के जीरो से छः वर्ष के आयु वर्ग के सभी बच्चों की वृद्धि निगरानी कर उसकी जानकारी पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में दर्ज कराई जानी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो पोषक क्षेत्र के जीरो से छः वर्ष के जो बच्चे हैं उनका वृद्धि निगरानी कर जानकारी पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन पर दर्ज कराई जानी है। ये प्रत्येक anganbadi सेविकाओं को ये कार्य 8 जनवरी 2022 से 14 जनवरी 2022 तक किया जाना है। साथ ही साथ ही वैसे ग्रामीण व शहरी इलाके जहां anganbadi केंद्र अव्यवस्थित नहीं है, उस स्थिति में संबंधित बाल विकास परियोजना पदाधिकारी वैसे क्षेत्र के सभी लाभार्थियों को नज़दीक के anganbadi केंद्रों के साथ टैग कर सभी छः जीरो से छः वर्ष के बच्चों की वृद्धि निगरानी कराते हुए पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में दर्ज कराना सुनिश्चित कराएंगी। जैसे कि जो बाल विकास परियोजना है जहां पर anganbadi केंद्र व्यवस्थित नहीं है, उस क्षेत्र के लाभार्थियों को नज़दीक के जो anganbadi केंद्र है उसके साथ टैग कर दिया जाएगा। टैग करते हुए जो उनका वृद्धि निगरानी है जैसे कि हाइट और वेट पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में दर्ज कराया जाएगा। साथ ही उक्त कार्य हेतु विभिन्न एजेंसी तथा गैर सरकारी संगठन जैसे कि NGO, Lions Club, Rotary Club, Residential Welfare Association, Indian Medical Association, Paediatric Association, Employers Association, school teachers, youth clubs इत्यादि की भी सहभागिता वृद्धि निगरानी अभियान में ली जा सकती है। तो ये जो एजेंसियां हैं, इन एजेंसियों के एजेंसियों के तहत जो वृद्धि निगरानी है उनसे ये सहयोग लिया जा सकता है।
उक्त के संबंध में जीरो से छः वर्ष के सभी बच्चों की वृद्धि निगरानी करने हेतु विभिन्न एजेंसी का ऑनलाइन पंजीकरण जिला प्रोग्राम पदाधिकारी के स्तर से पोषण ट्रैकर ऐप, ये जो पोषण ट्रैकर ऐप है उस पर कराया जा रहा है। जैसे कि यहाँ पे जो वेबसाइट दिया गया है पोषण ट्रैकर डॉट इन, इस वेबसाइट के माध्यम से जो एजेंसियां हैं उन एजेंसियों का रजिस्ट्रेशन कराया जा रहा है ताकि जो जीरो से छः वर्ष के बच्चे हैं उनका एजेंसियों के थ्रू जो वृद्धि निगरानी है वो कराया जा सके। इस हेतु विस्तृत मार्गदर्शिका इस पत्र के साथ संलग्न कर उपलब्ध कराई जा रही है। इस संबंध में तकनीकी सहायता हेतु राष्ट्रीय स्तर पर नोडल व्यक्ति M S Shalini Bajaj, N E G D New Delhi, इनका मोबाइल नंबर यहाँ पे दिया गया है एवं राज्य स्तर पर सलाहकार poshan abhiyan श्री संतोष कुमार गुप्ता, मोबाइल नंबर भी उनका दिया गया है एवं श्री बलिंदर सिंह से संपर्क कर सहायता प्राप्त किया जा सकता है। जैसे कि जो राष्ट्रीय स्तर पर नोडल अधिकारी हैं उनका यहाँ पे मोबाइल नंबर दिया गया है, जो राज्य स्तर पर सलाहकार हैं poshan abhiyan के उनका भी नाम और मोबाइल नंबर दिया गया है ताकि जो वृद्धि निगरानी से संबंधित जो जो सहायता है वो प्राप्त किया जा सके। कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा दिनांक 24 दिसंबर 2021 को संदर्भ में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी एवं poshan abhiyan अंतर्गत कार्यरत समन्वय एवं सहायक के साथ वीसी प्रस्तावित है। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो अधिकारी हैं वो अधिकारी अधिकारियों का बैठक होगा। उस बैठक के तहत जो निर्णय होगा और उसमें कुछ नया चेंजिंग किया जाएगा, जो पोषण ट्रैकर ऐप है उसके तहत ये बैठक होगी। अतः अनुरोध है कि उपरोक्त पर अपने स्तर से आवश्यक कार्रवाई करते हुए दिनांक 8 जनवरी से 14 जनवरी 2022 तक आयोजित स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम को सफल बनाने में अपना अहम योगदान प्रदान कराना चाहेंगे। तो देख सकते हैं कि icds विभाग की तरफ से इस लेटर को जारी किया गया है। एक सप्ताह के लिए जो स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम है उसको कराया जाएगा। साथ ही साथ पोषण ट्रैकर ऐप पर एक बहुत ही बड़ा अपडेट आने वाला है। इस अपडेट में आपको आगे क्या-क्या जानकारियां मिलने वाली है मैं आपको पोषण ट्रैकर ऐप की अपडेट में जाके अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आपको अपडेट करना है, उसमें क्या-क्या नए अपडेट आए हैं। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।